डोसे तो हम काफ़ी तरीके के खाते हैं, लेकिन आज का डोसा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी होने वाला है, क्योंकि आज हम बनाकर तैयार करेंगे झटपट से बनने वाला सब्जियों से भरपूर chawal ka dosa, या यूँ कहीं chawal ke aate ka dosa आज हम बनाकर तैयार करने वाले हैं। एक बाउल लेना है, उसमें हमने लिया है आधा कप के जितना चावल का आटा। ये मैं चार लोगों के लिए बनाकर तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग। अब मैं आधा कप लूँगी सूजी, जितना मैंने आटा लिया है उससे थोड़ी सी कम मैंने सूजी का यूज़ किया है। दो से तीन चम्मच इसमें ऐड करेंगे फ्रेश दही। इसके बाद में अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक ऐड कर दीजिए। इसके बाद में इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च। चावल के आटे के साथ काली मिर्च का कॉम्बिनेशन एकदम से बेस्ट कॉम्बिनेशन होता है। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, चाहें तो इसको ऐसे भी रहने दीजिए। इसमें डालेंगे हम हल्का गुनगुना पानी और इसको हम बहुत अच्छे से एक लिक्विड टाइप का घोल बनाकर तैयार करेंगे, जैसे बहुत ज़्यादा पतला होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से। ये देखिए, ये झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और हमने इसमें लगभग दो कप पानी ऐड कर दिया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये बिल्कुल फॉरिन कंसिस्टेंसी वाला बनकर तैयार हुआ है। अब हमें लेनी है कुछ सब्जियां, एक शिमला मिर्च, दो से तीन हरी मिर्च और दो मीडियम साइज़ की प्याज को हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। जो भी सब्जियां आप यहाँ पर ले रहे हैं, याद रहे उनको बहुत ज़्यादा बारीक हमें चॉप करना है। ये देखिए, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करने के बाद में हम इनको मिक्स कर देंगे। बहुत ही आसानी से ये डोसा बनकर तैयार होने वाला है बिना किसी हेडेक के। अब हमने लेना है एक नॉन स्टिक तवा, उसको हम ग्रीस करेंगे थोड़े से ऑयल के साथ में। ये देखिए, बहुत ही ना के बराबर ऑयल इस पर जा चुका है। जैसे ही तवा हल्का गर्म होगा तो हमें करछी की हेल्प से या फिर किसी कटोरी की हेल्प से इस पर इस बैटर को फैला देना है। आप देख सकते हैं कितना पतला बैटर है। अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे सिम टू मीडियम पर और इसको हम अच्छे से पकने देंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं ये एक तरफ से लगभग सिकने लगा है। ऊपर से हम इसको ग्रीस कर देंगे थोड़े से ऑयल के साथ में। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से ब्रश से ऑयल लगाने से ऑयल बहुत कम यूज़ होता है। अब हम इसको टर्न करेंगे, पहले हम थोड़ा-थोड़ा चाकू से हटाएंगे, फिर इसको इस तरह से पलट देंगे। ये देखिए कितना क्रिस्पी ये डोसा बनकर तैयार हो चुका है। एक तरफ से दूसरी तरफ से भी हम इसको बिल्कुल गोल्डन कर लेंगे। ये देखिए, हम इसको पलट चुके हैं और ये दूसरी तरफ से भी काफ़ी अच्छे से सिकने लगा है। आप चाहें तो इसमें स्टफिंग भी भर सकते हैं और चाहें तो आप इसको मूंगफली की चटनी या फिर नारियल की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। क्रिस्पी डोसा बनकर तैयार है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.